साथियों नमस्कार, आज हम आपके सामने एक बेहतरीन और नया वीडियो लेके आए हैं। ये देखिए बकरी दिखाई दे रही है, इसको क्या समस्या हुई है और देखिए कितनी पतली दस्त कर रही है, चिकनी दस्त कर रही है। आज हम इसकी बीमारी के बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे कि इसको क्या हुआ है, क्या बीमारी है, ये खड़ी होने में भी असमर्थ है। तो आज हम इसका डिटेल से चर्चा करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को स्किप करके ना देखें, वीडियो को पूरा देखें। यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए हमने पशु मालिक से केस हिस्ट्री लिए, डायग्नोज किया है और पशु मालिक ने बताया है कि पिछले दो दिनों से बकरी को हमने जो गेहूं रहता है उसका बाटा बनाया था और उसको खिलाया था। दो दिन से हम खिला रहे थे और आज जाके ये बकरी सुबह से खड़ी नहीं हो पा रही है, दस्त पानी जैसे कर रही है और बिल्कुल इस तरीके की कंडीशन हो गई है। तो आज हम इसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। हमने इसकी केस हिस्ट्री हिस्ट्री ली है, डायग्नोज किया है, हमने इसको डायग्नोज किया है, इसमें एसिडोसिस पाया गया है। साथियों एसिडोसिस जब भी पशुओं में पाया जाता है तो बहुत ही गंभीर समस्याएं देखने को मिलती है। पशुओं की समय रहते ट्रीटमेंट नहीं होता है और सही से ट्रीटमेंट नहीं होता है तो इससे पशुओं की मृत्यु हो जाती है। तो आपको जब भी एसिडोसिस का केस देखने को मिले, यह एसिडोसिस का केस ऐसा केस रहता है कि यदि ज़्यादा मात्रा में अनाज, चाशनी, मीठी चीज़ें, शक्कर, गुड़ ये हम खिला देते हैं, ज़्यादा मात्रा में हम खिला देते हैं तो पशुओं में एसिडोसिस बन जाता है। देखिए एसिडोसिस जब बनता है पशुओं में तो पशुओं में बहुत गंभीर समस्याएं देखने को मिलती है। जो पशु छोटे रहते हैं उनमें आपने देखा होगा कि वो ज़्यादा लंबे समय तक यदि एसिडोसिस बनता है तो वो खड़े नहीं हो पाते हैं, जोर लगाते रहते हैं, पिछला शरीर काम करना बंद कर देता है, मुंह से लार झाग आने लगते हैं, दस्त इस तरीके से पतले चिकने देखने को मिलते हैं, बहुत ही ज़्यादा पतले दस्त देखने को मिलते हैं। साथियों हमें इसमें दस्त का ट्रीटमेंट बिल्कुल भी नहीं करना है, समय रहते इसका डायग्नोस करना है, सही से डायग्नोस करना है। और यदि आप सही से डायग्नोस करेंगे तो आप ऐसे केस को अच्छी तरीके से ठीक कर लेंगे और ऐसे केस को बचाया जा सकता है। ये देखिए बहुत ही गंभीर समस्या हमें देखने को मिल रही है। एसिडोसिस का केस जब ज़्यादा बन जाता है तो पशुओं की मृत्यु होना निश्चित है। इसमें हम पशुओं को दो तरीके से बचा सकते हैं। समय रहते आपने सही ट्रीटमेंट कर लिया तो आप ठीक कर लेंगे, वरना पशु की मृत्यु होना निश्चित है। दूसरा तरीका है इसमें पाइप डालकर मुंह में से हम नली डाल लेते हैं, उसके द्वारा भी हम पानी निकाल के पशुओं को बचा सकते हैं। अब हम जानते हैं पशुओं में एसिडोसिस क्या होता है। पशुओं की जो रुमन रहता है, अनाज की वो जो रहता है भाग, जिस पशु में रुमन रहता है उस तरीके में पानी भर जाता है तो पशुओं में एसिडोसिस हो जाता है। हम हाथ से लगा के चेक करते हैं तो उसमें पानी की आवाज़ आती है। जब हम पेट थपथपाते हैं, पेट इसका थपथपाते हैं तो उसमें पानी जैसी आवाज़ आती है। साथियों यह एक ऐसी समस्या है, इसमें पशु जो लेफ्ट साइड रहती है उसमें पानी रहता है। हमने देखा है कि पशुओं की राइट साइड में भी पानी रहता है। जब लेफ्ट साइड में पानी भर जाता है तो उस कंडीशन में पशुओं में एसिडोसिस हो जाता है और एसिडोसिस में पशुओं की मृत्यु होना निश्चित है। तो आप इसका क्या ट्रीटमेंट करेंगे? जब भी आपको ऐसा केस देखने को मिले तो आप इसमें डेक्सट्रोज बोतल बिल्कुल भी नहीं देना है, डीएनएस नहीं देना है। इसमें आप नॉर्मल सेलाइन जो आती है एनएस दे सकते हैं। एनएस में आप सोडियम बाइकार्बोनेट के जो इंजेक्शन आते हैं वह छोटा यदि पशु है तो 25 एमएल दे सकते हैं, बड़ा पशु है तो उसमें 100 एमएल देना है। साथियों, यह काम आपको करना है। और यदि आपको सोडियम बाइकार्बोनेट का समय रहते इंजेक्शन नहीं मिलता है तो सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसको कि हम मीठा सोडा बोल सकते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट यदि मात्रा ज़्यादा गंभीर है तो बड़े पशुओं में आप 100 ग्राम दे सकते हैं, भेड़ बकरियों में आप 30 से 50 ग्राम तक सुबह शाम दे सकते हैं दो दिन तक। यदि आप ये काम कर लेते हैं तो इनके जो रुमन में पानी रहता है वो पूरी तरीके से निकल जाएगा और ऐसे केस को आप ठीक कर लेंगे और ऐसे केस को बचाया जा सकता है। वो भी समय रहते आप ऐसे केस का ट्रीटमेंट करें जिससे आप ऐसे केस को बचा लेंगे। साथियों, यह ट्रीटमेंट आप करके देखिए और इसके साथ में आपको ट्राइबी और टोनोफास्फेन इंजेक्शन लगाना है। यह यदि आप लगा देते हैं तो पशुओं में एनर्जी आ जाएगी और पशु जल्दी रिकवर हो जाएगा। तो आप यह काम करके देखिए, आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथियों, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।